Hello everybody, welcome to Mystic World 1111। ये आप लोगों की quick energy update है और हम देखेंगे कि आज आपके पर्सन आपके लिए कैसा फील कर रहे हैं। सो, ये सारे स्टार साइंस की रीडिंग होती है, आप लोगों को पता है, और ये एक शॉर्ट रीडिंग है। सो लेट्स स्टार्ट। सबसे पहले हमारे पास द हर्मिट। सो मे बी आप और आपके पर्सन आजकल कांटेक्ट में नहीं हैं, बट अगर हैं भी आपके पर्सन बहुत लॉस्ट महसूस कर रहे हैं, परेशान दिखाई दे रहे हैं। Seven of wands, ten of swords. कुछ लोगों का ये कनेक्शन ख़त्म हो चुका है, मे बी आप लोगों का ब्रेकअप चल रहा है, आप लोग अलहदा हो चुके हैं। सो राइट now आपके पर्सन बहुत ज़्यादा परेशान दिखाई दे रहे हैं। एट ऑफ सोर्ड्स, बहुत स्टक एनर्जी है। Next is judgement, ace of swords and king of cups. So अगर आप लोग आज साथ नहीं हैं, आपके पर्सन ये सोच रहे हैं कि उन्होंने आपसे कितना प्यार किया, उनका प्यार आपके लिए जेन्युइन था। Bottom of the deck we have wheel of fortune. वो सोच रहे हैं कि शायद अब कोई मिरेकल ही होगा, कोई डिवाइन इंटरवेंशन होगी तो ही हम लोग एक साथ हो सकते हैं। um, हम दोनों का एक होना बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट होगा, हम लोगों के लिए सर्कमस्टांसेस बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट हो चुके हैं, बट दे रियली होप कि आप लोगों की सिचुएशन में सक्सेस आए और कोई चेंज आए। डेफिनेटली आपके पर्सन चाहते हैं कि आप लोगों की सिचुएशन चेंज हो, बिकॉज राइट now वो बहुत ज़्यादा परेशान हैं, बहुत ज़्यादा स्टक महसूस कर रहे हैं, अपनी थॉट्स में लॉस्ट हैं बिल्कुल, और उन्हें ऐसा लगता है कि ये, ये उनकी ज़िंदगी में एक ऐसा फेज़ है कि जहाँ पर बहुत ज़्यादा डार्कनेस है। बट डेफिनेटली आपके पर्सन स्पिरिचुअली भी ग्रो कर रहे हैं सेपरेशन के पीरियड में। सो, आज ये जिन कलेक्टिव्स की रीडिंग हो रही है, डेफिनेटली सेपरेशन नज़र आ रही है। अगर सेपरेशन नहीं है तो फिर ये रीडिंग आज की आपकी नहीं होगी। सो मे बी कल की रीडिंग आपसे रेजोनेट कर जाए। सो, इस प्रेजेंट टाइम में आपके पर्सन को लग रहा है कि हर चीज़, हर इंसान उनके अगेंस्ट है। वो अपनी ज़िंदगी का रिव्यू ले रहे हैं, वो बहुत डीपली सोच रहे हैं कि उन्होंने ज़िंदगी में क्या पाया, क्या खोया, उनके जो बिलीफ्स थे, उनके जो फियर्स थे, वो उन्हें आज कहाँ पर लेकर आए हैं। बिकॉज़ उन्हें रियलाइज़ हो रहा है कि ये जो स्टक एनर्जी है ये सिर्फ उनके फियर्स रहे हैं हमेशा, ये उनकी नेगेटिव थिंकिंग थी जिसकी वजह से वो हमेशा स्टक रहे हैं डिफरेंट सिचुएशंस में, या शायद आपके साथ भी इस कनेक्शन में। और वो बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं ओवरऑल अपनी लाइफ के बारे में कि उनसे क्या गलतियाँ हुई, क्या उन्होंने किया और क्या उन्हें नहीं करना चाहिए था। सो आई फील कि आपके पर्सन की एक पर्सनल ग्रोथ चल रही है और वो उसी के बारे में सोच रहे हैं। उनकी स्पिरिचुअल ग्रोथ भी हो रही है।
<clears throat> और इस वक्त वो एक वाकई में बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट फेज़ से गुज़र रहे हैं। I also feel कि उनकी ज़िंदगी में कुछ ना कुछ क्लैरिटी आ रही है बिकॉज़ उन्हें अपनी ज़िंदगी में क्लैरिटी चाहिए। वो अपनी ज़िंदगी से ऐसे लोगों को, ऐसे दोस्तों को भी निकालना चाहते हैं जो हकीकत में उनके दोस्त नहीं थे। सो आपके पर्सन को ज़िंदगी में बड़े मेजर मेजर लेसन्स मिले हैं और वो लर्न कर रहे हैं फाइनली। एंड I feel कि इस सेपरेशन ने उन्हें बहुत कुछ सिखाया है। सो ये सेपरेशन मैं ऐसे कहूँगी कि it's a blessing in disguise, कि शायद अगर आप लोग सेपरेट ना होते तो आपके पर्सन इतना डीपली सोचते ना अपनी ज़िंदगी के बारे में और अपनी ज़िंदगी के लिए अच्छे फ़ैसले ना लेते। सो I feel कि अब आपके पर्सन पहले की निस्बत बहुत चेंज हुए हैं, यानी जब आपके साथ थे और इस सेपरेशन में, तब से अब तक उनकी पर्सनालिटी में बहुत फ़र्क आया है और वो बहुत ज़्यादा बदले हैं और बड़े वाइज़ हुए हैं। पहले की निस्बत अब बहुत वाइजली डिसीजन लेते हैं, बहुत वाइजली सोचते हैं और बहुत डीपली सोचते हैं ज़िंदगी के बारे में, रिश्तों के बारे में। बट एक चीज़ जो वो आपके लिए फ़ील करते हैं वो ये कि चाहे जो भी हुआ आप लोगों के दरमियान, स्टिल उनके दिल में आपके लिए बहुत प्यार है, वो आपके वेल विशर हैं और हमेशा रहेंगे। वो आपके लिए ये फ़ील करते हैं। वो ये सोचते हैं कि चाहे जो भी हुआ आप लोगों के दरमियान, लेकिन उन्होंने जेन्युइनली आपकी परवाह की थी, उन्होंने जेन्युइनली आपसे बहुत ज़्यादा प्यार किया था। ऐसा नहीं है कि उन्होंने आपसे प्यार नहीं किया। एंड they wish के काश कोई ऐसी अपॉर्चुनिटी आप लोगों के दरमियान हो, कोई अपॉर्चुनिटी ऐसी मिले कि वो आपको ये बता सकें कि उन्होंने ट्रूली आपसे बहुत प्यार किया था और वो आपको बताना चाहते हैं जो कुछ उन्होंने इस सेपरेशन से सीखा है, अपनी ज़िंदगी में जो लेसन्स उन्होंने लर्न किए हैं और आज वो एक बेहतर इंसान हैं और उसकी वजह आप हैं। एंड they wish कि वो आपको ये बता सकते। सो ये आपकी quick energy update थी। कुछ भी आपके लिए हेल्पफुल रहा मुझे आप ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में। I will see you in my next video. Till then, love you lots, bye bye.